नमस्कार दोस्तों बहुत स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है डक्टर आर्बी धमन और आज मैं चर्चा करने जा रहा हूं पन्ना रतन पन्ना रतन इसमें क्या खूबियां हैं क्या विशेश्टाएं हैं इस रतन से किस परकार के लाब किस लगन वाले को होते हैं किस को धारन करने से ज्यादा लाब होते हैं किस को धारन करने से कम और किस को धारन करने से बिलकुल लाब नहीं होते और कौन सी लगन वाले ऐसे हैं जिनको पन्ना रतन बिलकुली सूटेबल नहीं उनको नहीं पहनना चाहिए अगर वो पहनते हैं तो हानी की संभावना परबल होती है तो आएए आज पन्ना रतन के बारे में विस्तार पूरवक जानते हैं पन्ना रतन किस ग्रह का रतन है पन्ना रतन के अधिपती है ग्रहों के मंत्री मंडल में राजकुमार ग्रह बुद्ग्रह पन्ना बुद्ग्रह कारतन है इस ग्रह को सबी ग्रहों में राजकुमार का दरजा परापत है और परंतु अलग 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 लगन वालों को बुद्ग्रह अलग अलग परकार से अपना फल परदान करने वाले होते हैं अलग अलग शक्ति के अनुसार उन्डी में कैसी शक्ति है बुद्गरे की उसके अनुसार भी बुद्गरे अपना फल शुब या शुब या कम शुब या ज्यादा शुब इस परकार से देते हैं अपनी शक्ति के अनुसार ये फल देते हैं बुद्ध किस लगन राशी वालों के लिए सबसे ज्यादा शुबकारी होगा और किस लगन राशी वालों के लिए मध्ध्यम होगा किस लगन राशी के लिए बिलकुल नियून और अती नियून शुब फल देने वाला होगा कौन सी लगन रशियां ऐसी हैं जिन के लिए बुद का रतन पन्ना अगर धारण किया जाए तो वो हानी का रख होता है तो आएए जानते हैं सबसे पहले शुब लगने जिन के लिए पन्ना सबसे ज़्यादा शुबकारी होता है जोतिश शास्तर के अनुसार पन्ना रतन मिथुन लगन वालों को, कन्या लगन वालों को, तुला लगन वालों को, और मकर लगन वालों को, इन लगन वालों को सर्वाधिक अनुकूल, मतलब शुब फल देने वाला होता है इसके बाद फिर दो लगने और हैं जो वरशब और कुम लगन है इनके लिए नीटरल फल देता है पन्ना अगर दरन करते हैं ये जातक तो नीटरल का मतलब ये है कि ना तो ज्यादा शुब ना ही कोई अशुब फल विशेश देता है पन्ना किस लगन वाले को नहीं पहनना चाहिए कहां ये नुकसान देता है किस लगन वालों को तो जोतिश शास्तर के अनुसार पन्ना रतन सिंग लगन वालों को धनू लगन वालों को और मीन लगन वालों के लिए सबसे ज़्यदा अशुब फल देने वाला होता है इसके बाद फिर मेश लगन है, कर्क लगन है और विश्चक लगन है इनके लिए भी अशुब होता है अशुब नहीं होता जतना सिंग, धनू और मीन लगन वालों के लिए अशुब हो सकता है तो इसलिए इन छे लगन वालों को पन्ना बिलकुल नहीं पहनना चाहिए, सिंग लगन वालों को, धनू लगन वालों को, मेश, कर्क और वरिशक लगन वालों को, इनके लिए पन्ना रतम धारन करने का मतलब ये है कि हानी, नुकसान. इस परकार पन्ना रतन के लिए सर्वादिक शुब लगने जो हुई, वो हैं मिथुन, कन्या, तुला और मकर लगन. वरिशब और कुम लगन सम हैं, यानि नूट्रल हैं पन्ना रतन के लिए. पहले तो हम शुरुआत करते हैं मिथुन और कन्या लगन की. इन दोनों लगन वा जाता है. लगन का स्थान सक्रिये हो जाता है. मिथुन और कन्या लगन वालों को लगन भाव के शुब फल पराप्त होने लग जाते हैं. मिथुन और कन्या लगन के लिए जब बुद्गरह एक्टिवेट हो जाता है लगन के रूप में, तो समझ लीजिए कि इस दो लगन वालों के लिए बुद्ध का रतन धारण करने से शारिरिक बल की प्राप्ति भी होती है, मानसिक बल की प्राप्ति भी होती है इन्हें और सभाव में आकरशन आ जाता है. यानि किसी को भी आकरशित करने की शक्ति सभाविक रूप से इनमें आ जाती है. आतम बल की व्रद् का मतलब एक और भी है यानि रोग परती रुदक शमता का विकास भी होता है अगर पहले कम है तो पन्ना धरन कर लें इन लगन वाले तो इम्मिनिटी की वरद्धी हो जाती है बहुत धिक शमताएं भी बढ़ जाती हैं बहुत धिक कुशागरता पद परतिष्टा का लाब मान सम्मान की परापती ये सब फल होते हैं परापत मित्वन और करन्या लगन वालों को क्योंकि इनका लगन स्वामी बुद्गरे होता है मित्वन लगन के लिए बुद्गरे लगन के साथ साथ चोथे स्थान का स्वामी भी होता है चतूर्थ भाव का स्वामी होने के कारण से दोनों का फल देने लग जाता है, मतलब योग कारक हो जाता है, इस लगन वालों के लिए बुद्ध, और लगने चतुर्थ का स्वामी होने के कारण, और लगन का स्वामी होने के कारण, पन्ना धारन करने से, चतुर्थ भाव भी लगन के साथ सक्रिय हो जाता है, इसलिए पन की प्राप्ती भी होती है बहुत एक सुख के साधनों की भी प्राप्ती होती है समस्त परकार के हर परकार के बहुत एक सुख लगजरी उसमें आभुशन भी है वाहन भी है इन सब वस्तों की प्राप्ती के मार्क खुल जाते हैं और फिर कन्य लगन वालों के लिए ये दशम बढ़न भाव का स्वामी भी है लगन का स्वामी भी है विद्ध कर लिए बढ़ का रतन अगर धारण कर लिया जाता है पन्ना तो करने लगन वाले जातक के लिए यर्ज प्रभाव एक्टिवेट हो जाता है करम भाव राजनीति का भाव राज्यस्थान ये प्रभाव इसका एक्टिवेट हो जाता है मतलब करने लगन को इन सब के फल पराप्त होने लग जाते हैं सकारात्मक फल पराप्त होने लग जाते हैं अगर करने लगन वाले बुद्ध का पन्ना धर्ण करते हैं तो, बुद्ध का रतन पन्ना धर्ण करने से एक तो इनका शारिरिक शम्ताइं बढ़ जाती हैं। अकिसी परकार का आलस्या का परभाव हो तो वो दूर हो जाता है, करम शील बनाता है इनको पन्ना रतन। पिता पक्से लाब करवाने वाला भी होता है और संबंद अच्छे नहीं हैं तो अच्छे हो जाते हैं पिता पक्से सरकार से अगर कोई लाब की आशा है और वो पैंडिंग है कोई ऐसा का रहे है जो लाब की उमीद तो है लेकिन वो लटकता जाला जा रहा है तो सरकार से लाब भी पन्ना पहनने से इस करने अलगन वालों को हो सकता है सरकारी नोकरी से संबंदित लाब हो या पिर राइनेतिक लोगों से लाब हो सरकारी अधिकारियों से संबंद भी अच्छे हो जाते हैं और मान सम्मान के साथ आर्थिक लाब में वरद्धी होने लग जाती है एक और लाब भी होता है अगर कर्षी से संबंदित हैं कन्या लगन वाले या किसी कर्षी से संबंदित उतपादन से जुड़े हुए हैं किसी भी कारह से जुड़े हुए है, किर्शी से संबंदित है वो कारह है तो उस उत्पादन से भी आर्थिक लाब होने लग जाता है वित्वन और कन्य लगन के बारे में अब तुला लगन दौदेश और नमम भाव, दोनों स्थानों का स्वामी होता है तुला लगन वालें के लिए बुद्गर है तुला लगन के लिए बुद्ध दौदेश और नमम दोनों का स्वामी होने के कारण से इस लगन वालों के लिए बुद्ध का रतन अगर धारन कर लिया जाता है पन्ना तो दौदश भाव के सकारतमक पर भाव सक्रिय हो जाते हैं और सकारतमक पर भाव एक्टिव होने के साथ साथ तुला लगन वालों को बार्मे आस्थान दौदश थान सकारतमक फल देने लग जाता है क्योंकि तुला लगन के लिए बुद्ध द्वादश का स्वामी भी है इस से बुद्ध का रतन पन्ना धारन करने से मुसीबतों से जल्दी छुटकारा मिलने लग जाता है और चुनोतियों से मकाबला करने की शक्तियां प्राप्त होती है हैं चुनोतियों से मकाबला करने की शक्ति में व्रद ही हो जाती है सब ही रुकावटों हर परकार की अगर कोई कारियों में रुकावटे हैं तो बाधाएं दूर करने की चम्ता के साथ साथ अंतर ग्यान भी उसका मजबूत होने लग जाता है नमम भाव का भी एक्टिवेट होना तुला लगन वालों के लिए पन्ना धारन करने से होता है क्योंकि तुला लगन के लिए बुद्गर नमम भाव का स्वामी भी है तुला लगन के लिए बुद्गर नमम भाव का स्वामी उनके करण से तुला लगन वाले जातक के लिए बुद्ध का रतन पन्ना धारण करना दौादश भाव के साथ साथ नवम भाव के शुबफल भी पराप्त होने लग जाते हैं तुला अलगन के लिए नवंस्तान का स्वामी होने के कारण से बुद्ध भागेश के रूप में एक्टिव हो जाता है इसलिए बुद्ध कारतन पन्ना धारण करने से भागय को बल मिलता है, भागय बल्वान हो जाता है सकारातमक और धार्मक यात्राओं के अवसर भी मिलते हैं, धरम करम में रूची भी बढ़ती है इस से उसके नैतिक जीमन मुल्यों में वरद्धी होकर के मान सम्मान की प्राप्ती होने लग जाती है और सोभग्या की प्राप्ती भी होती है मनोंची सफलता प्राप्त होने लग जाती है उचित अवसर मिलती हैं किसी भी सफलता के लिए उचित अवसर की तलाश में आम आदमी रहता है हर समय तो इस लगन वालों के लिए तुला लगन वालों के लिए पन्ना रतन धारण करने से वचित अवसर भी मिलने लग जाते हैं परॉकारी परवर्ती होकर के सलाकार के रूप में भी वो विख्यात हो सकता है शिक्षण के कारय में भी अच्छी सफलता पराप्त हो सकती है मकरलगन वालों के लिए मकर लगन के लिए बود्र, नमम और छटे, शिष्ठ भाऊ, नमम भाऊ और शिष्ठ भाऊ, दोनों का स्वामी होता है, इसलिए मकर लगन वालों को, बुद्र का रतन अगर पन्ह धरन कर लेते हैं, तो नमम के साथ साथ शिष्ठ भाऊ भी एक्टिव हो जाता है, नमम भाऊ के ش बहागय तो बल्वान होता है और सकारात्म को धरमगी हृत्राओं का उसर भी इसको वराप्त होने लग जाता है धर्म करम .... रूचीटी भी बढ़ने लग जाती है नैतिक जीवन मुल्यों में वरते होकर मानसम्मान की वी होने लग जाती है सो भाग्या में वरद्धी होने लग जाती है मनोवांची सपलता के उचित अवसर पराप्त होते हैं परोपकारी परवर्ती हो करके सलाकार के रूप में वो मान सम्मान को भी पराप्त करता है मकर लगन के लिए बुद्ध नवम के अलावा शेष्ट भाव का स्वामी होने के कारण से भग्या में वरद्धी तो नवम भाव के कारण करता ही है और शेष्ट भाव का स्वामी होने के कारण से साथ साथ अल्प मात्रा में रोग की आशंका भी रहती है को इनों पर रोग की आशंका भी साथ में होती है या फिर रिण यानि वो कर्ज से भी परिश से पन्ना रतनगा धारन करते हैं तो दोहरा फल मिलता है एक तरफ तो शुब फल की प्राप्ति होती है एक तरफ से रोग शत्रू अरेन से थोड़ी बहुत परिशानी होती है लेकिन भगया बल्मान है इसलिए कोई खास ये परिशानियां छटे भाव से सम्मधित होती नहीं म हुआनी दोश भी होता है संचित्धन की हानी भी होती है निर्धंता नेतरदोश मित्या भाशन यानि बिना मतलब के बोलना और इस कारण से परिवार और अपनों से जगड़ा होते रहना इस परकार की संभावनाएं होती हैं अचानक दुरघटना का योग भी हो सकता है क्य दूइतिय स्थान तो इस कारण से पंचम स्थान का फल तो शुब है लेकिन दूइतिय स्थान का फल शुब नहीं है अशुब है तो अवरेज अगर निकाली जाए तो वरश्व लगन के लिए जो पन्ना रतन होगा वो ज्यादा शुब लेकिन कभी-कभी अशुब फल भी जैसे होता है अब कुम लगन वालों के लिए बुद्ग्रय अश्टम भाव और पंचम भाव दोनों का एक स्थात स्वामी होता है इसलिए कुम लगन वालों को पन्ना धारन करने से बुद्ग्रय अश्टम और पंचम दोनों भाव को एक्टिव कर देता है इसलिए कुम से पंचमबाव का प्रभावव खेल कूद में रूची ओना आनंद की प्राप्ति ओना लाब होना अगर खेल कूद से संबंदित कोई अर्थ लाव होने की अमीद है तो वो होते हैं प्रेम मितरता रोमांस और किसी कला में दक्ष्टा भी होती है प्राप्त इश्टदेव की कि किर्पा प्राप्त होती है पद का लाब होता है प्रतियोगी प्रिक्षा में सफलताएं मिलती है गुरू किर्पा से ग्यान की प्राप्ती भी होती है मंत्र सिद्धी प्रेमी प्रेमिका या विवाहित जोडों में आपसी प्रेम प्रगाड होता है यह तो हुआ पंचम भाव क कारण से अब अश्टम भाव भी एक्टिव हो जाता है तो इस कारण से अशुब फल भी होते हैं जिससे की अचानक धन हानी की अशंका बनी रहती है संपत्ति की हानी भी हो सकती है किसी दुरगटना या प्राकरती कापदा के कारण भी आनी हो सकती है ऐसी यह शंकाएं मतलब विपरीत फल परगट करता है अगर पन्ना धारण कर ले ये जातक कुम लगन वाला तो कुम लगन वाले के लिए सुसराल से भी रिष्टे खराब होने के चांसिस होते हैं विपरीत फल अपनों से भी होते हैं सुसराल से भी संबंद बिगडते हैं तो इसलिए कुम लगन वालों को पन्ना ना ही धारण करें तो ज़्यदा अच्छा होगा अब सिंग लगन वालों के लिए बुद्ध, दूसरे और ग्यार्मे, दोनों स्थान का एक साथ स्वामी होता है और दोनों का स्वामी उनके कारण अधिक अश्भ वल देने वाला होता है अब यहां पर दूइती भाव और एकादश भाव दो भाव एक्टिव हो जाते हैं अगर सिंग लगन वाले की बात करें तो सिंग लगन के लिए सेकंड भाव मेकन्य रशी आ जाती है इसलिए सेकंड भाव भी एक्टिव हो जाता है और ग्यार्मा भाव भी एक्टिव हो जाता है वहां पर मिथुन रशी एक्टिव हो जाती है तो सिंग लगन वालों के लिए दूइती भाव एक्टिव होने के कारण से वाणी दोश संची धन की हानी निर्धंता नेत्र पहन लें तो एकादश भाव भी एक्टिव हो जाता है तो इसके कारण से एकादश भाव वैसे तो लाबस्तान है लेकिन यहां पर एकादश भाव नकारात्मक रूप से एक्टिव हो जाता है तो ग्यारवा भाव अशुब होने के कारण से अनेक परकार की बाद हैं आने लग जाती हैं, कारियों में रुकावटें, नौकरी में नुकसान भी हो सकता है, बड़े भाई बेंसे भी मन मुटाव हो सकता है, आर्थी किस्तिती में कमजोरी और सिंग लगन वाले को पनन नहीं धारण करना चाहिए, आनी ज्यादा होती है. अब इसके बाद धनू लगन, धनू अधिपती दोश पैदा करता है, तो केंदर अधिपती दोश से युक्त हो जाएगा, बुद्गर है, इस लगन वालों के लिए, धनू लगन वालों के लिए पनना मना किया, इसका कारण ये कि सब्तम भाव के एक्टिव होनके कारण अशुब पर भाव एक्टिव होकर के अ शुब भल परगट करने लग जाता है, पनना अगर धारन कर लें तो इससे विवाहित जातक के दामपत्य सुख भी छीन होने लग जाते हैं, और जीवन साथी ये बिजनस करने वाले, अगर साजेदारी में बिजनस है तो उससे संबंध भी बिगड़ने लग जाते हैं, अच्छा तो होता नहीं, इसलिए धनू लगन वाले को पनना नहीं पहनना चाहिए, अब मीन लगन वाले, मीन लगन के लिए भी बुद्ध सब्तम और चतूर्त दोस्त अनों का स्वामी होता है, इस कारण से यहां भी केंद्रा अधिपती दोश से युक्त होगा, अगर पल होते हैं इस परकार से जिससे की विवाहित जीवन, दाम पत्ते सुक बड़ी तेजी से शीन होने लग जाता है, जीवन साथी से या फिर बिजनस करते हैं तो बिजनस पार्टनर से संबंद बिगडते हैं, अचानक किसी दुरगटना के चांसिस होते हैं और आशंकाएं जो हैं वो होती ही हैं, दुरगटना हो सकती है, तो यहां पर चतुर्थ भाव भी एक्टिव हो जाता है और चतुर्थ भाव भी नकारत मक्रूप से एक्टिव हो जाता है, इस कारण से माता से, भूमी से, वान से और भौतिक सुक के साधन जितने भी परकार से हो सकते हैं, उनके भी बाधाएं, रुकावटें उनमें भी होती हैं। केंदरा अधिपती दोश के कारण से ये परभाव होता है और सुक के साधन शूनने हो जाते हैं। मीन लगन वालों को भी इस कारण से पन्ना नहीं पहनना चाहिए। अब मेश लगन वालों के लिए, मेश लगन के लिए बुद्ध, तीसरे और छटे स्थान, दोनों स्थानों का स्वामी होने के कारण से बिलकुल अशुब होता है। इसलिए पन्ना मेश लगन वालों को बिलकुल नहीं पहनना चाहिए। त्रितिय भाव का भी स्वामी होता है और शष्ट भाव का भी स्वामी होता है इस कारण से भाई बैनों से संबंध बिगड सकते हैं अब रुद हो सकते हैं उनके रिष्टे शरीर में एनरजी की कमी रहने लग सकती है माता को भी कोई गंभीर रोग होने की आशंका रहती है ऐ बैटा स्थान अगर एक्टिव होता है तो पन्ह धारन करनेसे अशुभल यहां भी होते हैं यहां उस जातक को रिण से यहां करज से परिशानियां होती references करते हैं बिमारियां भी ऐसी हो सकते हैं जो ज्यदा परिशान करें उन पर खर्चे की वहोते हैं दुर घटनाओं की आशंका भी बनी रहती है रोग शत्रू रिण के कारण से मानसिक और शारिरिक दोनों तरह की परिशानियां आगेरती हैं इसलिए इस मेश लगन वाले को भी पन्ना बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए अब करक लगन वाले करक लगन के लिए बुद्ध गर्यद्वादेश और तरितिये यानि बारवें और तीसरे स्थान का स्वामी दोनों स्थान का अशुब रूप में एक्टिवेट हो जाता है तरितिये भाव का मतलब यह है कि परना धारणकर से भाई बहनों से संबंद अबरूद होते हैं शरीर में एनरजी की कमी और माता को कोई गंभीर रोग ह ने की अशंका भी होती है दो आदश भाव एक्टिव होने के करण से दो आदश भाव के नकारात्मक पर भाव सक्री हो जाते हैं थे एक मुसीबतों और चुनोतीं का सामना करना पड़ता है अनावश्य खर्चों में भी वरधी हो जाती है नीद नाहने की समस्या या फेर प पति पतनी के पर्सनल रिलेशन में प्राबलम आने लग जाती है अब वरिश्चक लगन के लिए बुद्ध अश्टम भाव और एकादर्श भाव दोनों का स्वामी होकर के अशुब फल देने वाला होता है वरिश्चक लगन में अश्टम भाव का लौड होने के कारण से बु संपत्ती की हानी होने की आशंका किसी दुरगटना या प्राकरतिक आपदा से धन की हानी प्रपर्टी की हानी होने की आशंका जैसे विप्रीत फल हो सकते हैं सुस्राल से तो रिश्टे अच्छे रहते नहीं हैं सुस्राल से संबंद बिगडते हैं एकादश भाव भी एक् इन रास्तों से हो सकता है, वो रास्ते अवरुद होने लग जाते हैं, अनेक परकार के लाब बादित होने लग जाते हैं, कारियों में रुकावटें, नुक्सान, बड़े बाई बेनों से मन मुटाव, आर्थी किस्तिती कमजोर होने लग जाना, और अंत ये है कि नुक्सान गाला ही रहता है इस लगन वालों के लिए वरिशक लगन वालों के लिए पन्ना रतन धारण करना ज्यादा खराब है नहीं धारण करना चाहिए वरिशक लगन वालों को पन्ना तो यहां आपने समझा कि सभी लगन राशी वालों के लिए पन्ना रतन किस के लिए शुब किस क में पहनना चाहिए जड़वा करके और किस हाथ की उंगली में पहनना चाहिए जोति शास्त्र के अनुसार पन्ना रतन कम से कम पाँच से लेकर ग्यार रती के बीच अपनी आवशक्ता के अनुसार वजन को चुनाव करना चाहिए पन्ना रतन की इंगोटी कांस है यानि ब्रांच में बनवाना सबसे ज़्यादा शुब होता है और फिर या आप सोने में भी सोन धतु में भी बनवा करके पहन सकते हैं इस्तरी या पुरशकोई भी हो पन्ना रतन दाहिने हाथ राइट हैंड में पहनना चाहिए चोटी उंगली कनिष्टी का उंगली इसके लिए बैस्ट होती है उसी में धारन करना चाहिए सबसे ज्यादा शुब महूरत पन्ना धारन करने के लिए कौन सा उसी जोती शास्त के उनसार पन्ना रतन धारन करने के लिए सबसे ज्यादा शुब और दुरलब महूरत बुदवार का दिन हो और पुशे नक्षतरो शुब घटी भी हो बुद्ध सूरे से अस्त नहीं होना चाहिए बुद्ध की हो रहा हो और लगन भी बुद्ध का और नमाश भी अगर बुद्ध का हो तो और ज्यादा अचाहिए तो ये सबसे ज्यादा शुब महुरत होगा पन्ना धारन करने के लिए दूसरा महुरत इसके इलावा जो है शुकलपक्ष का बुधवार हो और बुध उदय होना चाहिए सूरे से अस्त नहीं होना चाहिए शुब घटी स्वारसिध्य योग का महुरत हो तो और ज्यादा अच्छा है तीसरा महुरत किसी भी बुधवार के दिन जब बुध अस्त ना हो और स्वारसिध्य योग हो तो पन्ना धारन कर लेना चाहिए पन्ना रतन धारन करने के लिए विधिविधान क्या है सबसे पहले पन्ना रतन की अंगुठी बनवा करके कच्छे दूद और फिगंगा जल में शुद कर लेना चाहिए शुद करके पूजा स्थान में रख दें पूजा स्थान में बुध गरे के मंत्र का जाप करना चाहिए यह था शक्ती जितना आप कर सकते हैं हादा गंटा पंदरा मिनेट बिना माला के भी कर सकते हैं और बीज मंत्र हर ग्रेश्ट कर सकता है इसके लिए पन्ना की अंगुठी को भी मंत्रित कर लेना होता है इसी मंत्र से फिर श्रद्धा पूर्वा के उत्तर दिशा की और मुख करके पन्ना रतन के उठी राइट एंड की छोटी उंगली में पहन लेना चाहिए बुद्ध ग्रह का जो मंत्र है वो बीज मंत्र मैं आपको उचारण करके बताता हूँ एक तो इसका बीज मंत्र है ओम शर्म शर्म बुद्धाए नमे दूसरा इसका बीज मंत्र है ओम ब्राम ब्रीम ब्राम से बुद्धाए नमे ये दोनों में से कोई भी एक मंतर का चुनाव आप कर सकते हैं जाप करने के लिए इस अंगूठी को अभी मंतरित करने के लिए इसके अलावा वैदिक मंतर भी हैं बहुत लंबे चोड़े वैदिक मंतर संस्कृत का है और 9000 संख्या में मंतर का जाप होता है इसको आप किसी विद्वान से करवा लें, वेद पाठी ब्रह्मन से करवा लें तो ज्यादा बैस्ट है वैदिक मंत्र का उचारण साधारण गरस्त लोगों के लिए थोड़ा कठिन पड़ता है और अगर संपूर्ण मंत्रों चारविधी आप चाहते हैं उसी के मध्यम से पन्ना धारण करना है, परतिष्ठा करवा करके और अभिमंत्रित करवा करके तो अवश्य है पुरोहित या किसी वेद शास्त्री विद्वान से ही वैदिक मंत्रों से अभिमंत्रित करवा सकते हैं अगर आप संपुन वीधिविधान और मंत्रों चारणे को जानना चाहते हैं तो इस के लिए मेरे टैलीग्रम चैनल पर सारी जो विधिविधान है मंत्र के साथ दिया है या थैली ग्राम चैनल का लिंग। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा टैली क्यानल सब्सक्राइब कर लेना। वहां पर आपको सभी ग्रेयों के मंत्र विद्धी विधान के साथ मिल जाएंगे। और इस परकार से आप विद्धिविधान से करवा भी सकते हैं, उस्वेम भी अगर जानते हैं सिस्क्रिट के विद्वान है तो कर सकते हैं. अब परशन आता है कि असली पन्ने की पहचान कैसे करें, पन्ना भी डुपलिकेट आता है, एक समन्य पत्थर को ग्रीन कलर दे करकरके नेचृरल की तरह ही दिखाई देता है, असली पन्ना नेचृरल रूप से हरा होना चाहिए और ये असली पन्ना, वज़न में नकली पन्न कि तुलना में थोड़ा भारी होता है चिकना होता है नैचुरल पन्ना कुछ गहरे हरे रंग का होता है इसके लिए परमानिक संस्थान से आप इसका लेबर्टरी सार्टिफिकट मांगें और जी एस्टी बिल के साथ परमानिक लैब का ही टेस्ट किया हुआ याद रखें परमानिक लैब से ही टेस्ट किया हुआ होना चाहिए और असली पन्ना कहां से खरीदें अगर आपको मुश्किल हो रही है पन्ना रतन कहां से खरीदें दुविधा में हैं तो आप हमारे संस्थान से भी खरीज सकते हैं पर्मानिक संस्थान से भी खरीज सकते हैं, हमारे संस्थान से अगर आप पराप्त करना चाहते हैं पन्ना रतन तो आपको सरकार द्वारा मानित टेस्ट, लैब का सार्टिफिकेट, शुदता की गारंटी का पर्मान पत्र, और साथ ही GST बिल भी दिया जाएगा, असली पर्मानिक परना या कोई भी वस्तू अगर हमारे संस्थान से आप राप्त करना चाहते हैं, जैसे की रतन हुए, रुदराक्ष हुए, कितने भी मुक्वाला रुदराक्ष, माला, हर परकार की माला हैं, यंत्र, अब कोई भी भागय वर्दक सामगरी आप राप्त करना चाहते हैं, तो वश्य हमारी वेब साइट पर एक बार विजिट जरूर कीजिए, हमारी वेब साइट शुक्राचार्या.डाट कॉम, इस पर आप विजिट करके भी ओर्डर कर सकते हैं, या पिर हमारे वाट्चाप नमबर पर भी समपर करके आप ओर्डर कर सकते हैं, सामने डिस्पले भी हो रहे हैं और डिस्क्रिप्शन में भी दिये हुए हैं, तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे, और रतनों की बहुत सारी सामगरी आएं, सो भागय वर्दक उनकी चर्चा बारी बारी से करेंगे, नमस्कार.